Good morning all of you. ये इंटरमीडिएट का हिस्ट्री क्वेश्चन है जो आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं। हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? ऑप्शन ए में है लौह युग, कांस, बी में है कांस्य युग, सी में है ए और बी दोनों, डी में है इनमें से कोई नहीं। तो जिन लोग को इसका आंसर पसंद पता है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो हड़प हड़प्पा सभ्यता का कांस्य युगीन सभ्यता है। हड़प्पा सभ्यता के बारे में आप लोग को हम कुछ बताते हैं। हड़प्पा का खोज दयाराम सहनी ने किया है 1921 ईस्वी में। हड़प्पा रावी नदी के किनारे है और सबसे पहले हड़प्पा ये वो स्थान जिसका खोज किया गया था। अगला क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो अभी हमने बताया कि हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है। हड़प्पा रावी नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन, लोथल कहाँ स्थित है? A Gujarat, B Paschim Bengal, C Rajasthan, D Punjab. इसका आंसर आप लोग को पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। इसका सही आंसर होगा गुजरात। लोथल गुजरात में स्थित है। लोथल नदी, लोथल भोगवा नदी के किनारे है। इसका उत्खनन उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था। यह भारत का मुख्य स्थल है। यहाँ से बहुत कुछ मिला है, जैसे कि गर्त युगल सावधान का साक्ष्य मिला है। यहाँ से धान धान जौ की साक्ष्य मिला है। ये सब लोथल से मिला है। अगला क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था। ऑप्शन ए में है दयाराम सहनी, ऑप्शन बी में है सर जॉन मार्शल, डी में है आर डी बनर्जी, सी में आर डी बनर्जी और डी में है आर एस वशिष्ठ। तो इसका सही आंसर है आर डी बनर्जी, इसको राखल दास बनर्जी कहते हैं। इन्होंने उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था, जो सिंधु नदी के किनारे है। मोहनजोदड़ो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल है। ये सब क्वेश्चन में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, इंडिका के लेखक कौन हैं? ऑप्शन ए में है कौटिल्य, बी में है मेघास्थनीज, सी में है अल्बेरूनी, डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है इसका सही आंसर है मेगास्थनीज। मेगास्थनीज जो है वो इंडिका के लेखक है। वह एक राजदूत है जो चंद्रगुप्त मौर्य के समय में उनके दरबार में आए थे। उनको भेजने वाले हैं सेल्यूकस निकेटस, जो सिकंदर के सेनापति है। और सेल्यूकस निकेटस जो है उनकी बेटी का नाम हेलेना है, जिसका विवाह चंद्रगुप्त से हुआ था। इसी के लिए उन्होंने उनके यहाँ मेगास्थनीज को भेजा था देखने के लिए। हम लोग अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, गुप्त वंश के किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? ऑप्शन ए में है चंद्रगुप्त, बी में है समुद्रगुप्त, सी में है स्कंदगुप्त, डी में है कुमारगुप्त। तो इसका सही आंसर होगा समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। गुप्त वंश से संबंधित है तो इससे हम कुछ क्वेश्चन जान लेते हैं। गुप्त वंश का संस्थापक कौन है? तो गुप्त वंश का संस्थापक है श्रीगुप्त। और इसमें है कुमार गुप्त। कुमार गुप्त वही इंसान है जो विक्रमादित्य विक्रमाशिला जो है विश्वविद्यालय उसका स्थापना किए थे। तो ये गुप्त वंश से important question है जो इंटरमीडिएट के एग्जाम में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में धर्म की शुरुआत किस शासक ने की? ए है चंद्रगुप्त मौर्य, बी है चंद्रगुप्त द्वितीय, सी है अशोक, डी है कनिष्क। तो इसका सही आंसर है अशोक। अशोक ने धर्म की शुरुआत की जब उनका युद्ध पद्मावती से हुआ। पद्मावती कलिंग की कलिंग की राजकुमारी पद्मावती से हुआ था, तो उस समय में, में उन्होंने अपना शस्त्र त्याग करके धर्म की शुरुआत की थी। और उन्होंने बौद्ध धर्म का स्थापना, बौद्ध धर्म को प्रसार किया है, प्रचार किया है। अपनी बेटी और अपने पुत्र को नेपाल, काठमांडू ये सब जगह पे भेज के इसका प्रचार करवाया है। अगला क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, मनुस्मृति कितनी प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है? ऑप्शन ए में है चार, ऑप्शन बी में है छः, ऑप्शन सी में है आठ, ऑप्शन डी में है नौ। तो इसका सही आंसर है आठ। मनुस्मृति में आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख है, जिसमें से चार मान्य है और चार अमान्य है। इसमें से है कुछ है असुर विवाह, असुर विवाह है, फिर स्वयंवर है, जैसे राम जी सीता जी का स्वयंवर, ये सब इस, इसी में आता है, मनुस्मृति में है। अगला क्वेश्चन है, महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था? ए पंद्रह दिन, बी सोलह दिन, सी सत्रह दिन, डी अठारह दिन। तो महाभारत का युद्ध अठारह दिन तक चला था कुरुक्षेत्र में, जो कौरवों और पांडवों के बीच में हुआ था। कौरव सौ भाई थे, पांडव पांच भाई थे। और इसी युद्ध में अर्जुन का साथ श्री कृष्ण ने दिया था और उनकी सहायता से यह युद्ध पांडव जीत गए थे। अब हम लोग अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, महाभारत में गंगा पुत्र के नाम से किसे जाना जाता है? गंगा पुत्र के नाम से किसे जानता? ऑप्शन है शांतनु, भीष्म, दुर्योधन, शकुनी। उसका सही आंसर है भीष्म पितामह को गंगा पुत्र के नाम से जाना जाता है। भीष्म पितामह को गंगा पुत्र के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? ए बौद्ध धर्म, बी से ए हिंदू धर्म, बी बौद्ध धर्म, सी शैव धर्म, डी जैन धर्म। तो इसका आप लोग को आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसका सही आंसर है जैन धर्म। श्वेतांबर एवं दिगंबर का संबंध जैन धर्म से है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है, चौथी बौद्ध परिषद किस शासक के काल में हुई थी? अशोक, कालाशोक, अजातशत्रु, कनिष्क। तो चौथा जो बौद्ध संगीति है वह कनिष्क के काल में हुआ था, जो कुंडल वर्ग कश्मीर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, दीन ए इलाही संबंधित है बाबर से, हुमायूं से, अकबर से, औरंगजेब से। तो यह संबंधित है अकबर से। दीन इलाही अकबर से संबंधित है। अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? ऑप्शन ए में है शाहजहां, बी में है मोहम्मद शाह, सी में है औरंगजेब, डी में है बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर है, इसका सही आंसर है बहादुर शाह जफर। इनकी मृत्यु के बाद भारत पे पूरी तरह से अंग्रेजों का शासन हो चुका था। अगला क्वेश्चन है, जजिया किसके लिए, किससे लिया जाता था? व्यापारियों से, बुद्धिजीवियों से, सैनिकों से, जिम्मियों से। इसका सही आंसर है जिम्मियों से जजिया लिया जाता था। अकबर ने इस पर रोक रोक लगाया था और औरंगज़ेब ने इसे फिर से स्टार्ट कर दिया था। अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर, किताब उल रहेला में किसका यात्रा वृत्ता लिखा मिलता है? Al-Biruni, Abdul Razzaq, Ibn Battuta, Bernier. इसका सही आंसर है इबिन बतूता। इबिन बतूता का किताब उल रहेला में यात्रा वृत्ता मिलता है। इसी के साथ हम लोग का क्वेश्चन समाप्त होता है। तो आप लोग वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।